Hello friends, welcome back to our channel. Friends, आज की इस वीडियो में ट्राउज़र का एक बहुत ही लेटेस्ट डिज़ाइन हम आपको बनाना सिखाएंगे। आप बनाकर इस डिज़ाइन को पहनेंगे तो लोग आपसे पूछेंगे ज़रूर कि ये डिज़ाइन आपने कहाँ देखकर बनाया है, तो आपको यही बताना है Rup Fashion point पर देखकर बनाया है। तो गाइस, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने यहाँ पर अपनी ट्राउज़र का एक पोंचा लिया है, इस पर हम डिज़ाइन कंप्लीट करेंगे। इसके लिए गाइस हमने एक कपड़ा और लिया है जिसकी चौड़ाई आठ इंच है और लंबाई बीस इंच है। हमारा पोंचा जो है वो पंद्रह इंच का है, मतलब कि हम अपना जो ट्राउज़र का पोंचा तैयार करेंगे वो पंद्रह इंच का करेंगे। उसके लिए हमने बीस इंच का लंबाई में कपड़ा लिया है, आठ इंच चौड़ाई में लिया है। गाइस, इसकी चौड़ाई बाद में कम हो जाएगी और इसकी लंबाई भी कम हो जाएगी, इसलिए हमने पाँच इंच फालतू ली है और तीन इंच ऐसी ऐसी फालतू ली है। पाँच इंच का पैटर्न ये तैयार होगा चौड़ाई में और पंद्रह इंच का तैयार होगा लंबाई में। इसके बाद इसे रख देते हैं एक साइड। कुछ हमने एक एक इंच चौड़ी पट्टियाँ ली हुई हैं, इनको हम सिलाई मारकर पट्टियाँ बनाएंगे। कैसे, देखिए, ऐसे करके फोल्ड करेंगे, ऐसे करके फोल्ड करेंगे और फिर ऐसे करके एक बार फोल्ड करेंगे, फिर इनके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने ये वाली पट्टी कंप्लीट कर ली है। तो जैसे हमने ये वाली पट्टी बनाई है उसी तरह से हम बाकी वाली पट्टियों को भी कंप्लीट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरह से हमने ये अपनी सारी पट्टियाँ कंप्लीट कर ली हैं। अब इसके बाद इन पट्टियों को एक बराबर करते हुए हम इनको कट करेंगे लगभग दो दो इंच लंबा। ये पट्टियाँ कट हो गई। इसके बाद एक लेंगे न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर को गाइस हमने दो इंच चौड़ाई से काट रखा है और लंबाई हम इसकी जितना हमारा ट्राउज़र का पहुंचा है उतनी लेंगे। देखिए तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल हमने बराबर लिया हुआ है, थोड़ा सा ज़्यादा है, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, बाद में एक्स्ट्रा काट देंगे। इसके बाद गाइस इस पट्टियों को इस तरह से हम यहाँ पर सेट करेंगे और सिलाई लगाते जाएंगे क्वार्टर इंच का मार्जिन लेते हुए। तो फ्रेंड्स, एक साइड से हमने सिलाइयाँ लगाकर पट्टियों को अटैच कर दिया है। जैसे हमने दूसरी साइड पर सिलाई लगाई वैसे ही सेम इधर भी क्वार्टर इंच का मार्जिन लेते हुए पट्टियों को अटैच कर देते हैं और फिर इसके बाद इसका एक्स्ट्रा मार्जिन इस तरह से हम कट कर देंगे। गाइस हम लेंगे अपना ट्राउज़र, ट्राउज़र को नीचे रखेंगे और इस पैटर्न को इस तरीके से यहाँ रखेंगे और एक सीधी सिलाई लगाएंगे उतना ही मार्जिन लेते हुए जितना हमने पहले लिया है। अब इसके बाद इसको ऐसे खोलेंगे और फिर यहाँ से एक सीधी स्टिच लगा देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ तक तो हमारा आधा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। अब आगे का डिज़ाइन जो है वो हम आपको बताते हैं कैसे बनाएंगे। ये जो कपड़ा हमने आपको बताया था इसका साइज़ तो हम ऑलरेडी बता ही चुके हैं। इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और एक सीधी पिनटेक्स बना देंगे। फिर इसके बराबर में एक पिनटेक्स और बनाएंगे जिसकी दूरी जो होगी यानी कि गैपिंग वो होगी आधा इंच की। तो ये दो पिनटेक्स बन गई। इसके बाद अगली पिनटेक्स बनाएंगे हम लगभग इस पिनटेक्स से दो डेढ़ इंच की दूरी पर सीधी। फिर इसके बाद गाइस ऐसे करके दोबारा इसको ऐसे करेंगे और आधा इंच की गैपिंग पे फिर पिनटेक्स बना देंगे।
तो देखिए गाइस, इस तरह से हमने ये पिंटेक्स बना ली। अब इसके बाद अगली पिंटेक्स आपने कैसे बनानी है, देखिए इस तरह से तो हम पूरी पिंटेक्स कंप्लीट कर ही लेंगे। दो इंच, डेढ़ इंच की दूरी पर और दो पिंटेक्स, डेढ़ इंच की दूरी पर दो पिंटेक्स। फिर इसके बाद इसको ऐसे करके जब ये सारी पिंटेक्स पड़ जाएंगी फिर दोबारा से यहाँ से फोल्ड करेंगे और फिर पिंटेक्स इस तरह से बनाएंगे। देखिए तो देखिए गाइस, इस तरह से आपको ये पिंटेक्स कुछ नज़र आएंगी। तो अब हम क्या करते हैं, इसी तरह से दो दो इंच की गैपिंग पर इस तरह की पिंटेक्स डालेंगे पहले और फिर इस तरह की पिंटेक्स डालेंगे और आपको दिखाएंगे पैटर्न कुछ इस तरीके से कंप्लीट होगा। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये जो पैटर्न है वो कुछ इस तरीके से कंप्लीट हो गया है। और अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमने एक कपड़ा जोड़कर इस पर एक स्टिच लगा दी और अंदर को इस तरीके से इसको फोल्ड कर दिया है। इसके बाद इस पैटर्न को हम अपने ट्राउज़र के पोचे में अटैच करेंगे। तो इसको पैटर्न को ऐसे नीचे रखेंगे और फिर इसके बाद ट्राउज़र को इस तरह से घुमाकर इसके ऊपर रखेंगे और एक सीधी स्टिच उतना ही मार्जिन लेते हुए लगाएंगे जितना कि पहले आपने पेपर में पट्टियाँ अटैच करते वक्त लिया था। इसके बाद इसको ऐसे खोलेंगे और खोलने के बाद में ऊपर से एक टॉप स्टिच लगा देंगे मार्जिन को नीचे उतारते हुए। इसके बाद गाइस जो हमने ये पेपर लगाया है इसको निकाल देंगे। अब इसके बाद गाइस देखिए इसका जो लुक है वो ऐसा है। यहाँ पर हम कुछ मोती लगा देंगे जिसकी वजह से ये डिज़ाइन जो है और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने अपने मोती लगा दिए हैं ट्राउज़र पर और उसके बाद देखिए ये है ट्राउज़र का फाइनल लुक। उम्मीद करते हैं आपको ये पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching, tata bye bye.